हेलो फ्रेंग्स वेलकम बैक टू माई चानल कोगविदमांसी आज हम बनाएंगे केसर पिस्ता पुडिंग यह इंस्टेंट पुडिंग है अगर घर में कोई फंक्षन है पार्टी है या फिर कोई फैस्टिवल है तो आप इसको बना सकते हैं बहुत ही असानी से बन जाती है एक खाने में बहुत ही अच्छा इसका फ्लेवर होता है तो देखते हैं इसे किस तरह से बना सकते हैं यहाँ पैन में मैंने मिल्क लिया है फुल क्रीम मिल्क है और यह आधी लीटर से थोड़ा कम मिल्क है मैं बहुत ही कम कॉंटिटिटि प्रपेर कर रही हूं तो इसलिए म यहां पर ध्यान से डालेंगे केसर देंगे और इसमें डालेंगे इलाइची का पॉड़र एसे अच्छी तरह से पुक होने देंगे इसमें थोड़ा सा इड़ करेंगे तो पिंच ऑफ यलो कलर मैंने डाला है यह उप्शनल है क्योंकि केसर से भी अगर आपके पास कलर नहीं है तो आप इसको इसके पड़ सकते हैं इसको डालना जरूरी नहीं है और अब हम इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे चार से पांच मिनट के लिए कोक करेंगे इसे हलका सा गाड़ा करना है हमें देखिए इसमें बॉयल साने लगे है तो थोड़ी देर इसको और कोक कर लेते हैं चार पांच मिनट हो गए है यह अच्छी तरह से कोक हो गया है थोड़ा सा गाड़ा हो गया है तो हम फ्लेम को आफ कर देंगे और इसे पूरी तरह से ठंड़ हो जाने देंगे यहां मैंने यह विपिंग क्रीम ली है इसकी रेसिपी में आपके साथ औलडि़ी शेयर कर चुकी हूं यह बिना विपिंग क्रीम के मैंने दूद से क्रीम बनाना बताया है यह वही क्रीम मैं यहां पर यूज़ कर रही हूं इसमें हम डालेंगे 2-3 चम्मच जो हमारा केसर अगर आपके पास बड़ीपन क्रीम नहीं है, तो इस तरह से आप बना सकते हैं अपने घर पे रेसिपी का लिंक नीचे da आप डिया होया है, आप वह रेसिपी चैक कर सकते हैं, बिना विप क्रीम के भी आप क्रीम घर बना सकते हैं और केक बना सकते हैं कि उस तरह से फूड् chicos कर च हैं यहां मैंने ब्रेट स्राइस लिए हैं तो जिस भी डिश में आपको इसे सर्फ करना हो बैट पीसिस उसमें आप रखे एक बड़ एड़ एड़स्ट करके देख लीजिए तो मैंने इस तरह से यह ब्रेट पीसिस लिए हैं और जो मिल्क हमने बनाया था केसर वाला उसमें इन को डिप करेंगे जैसक informing मैंने आपको बताया कि मैं बहुत कम कॉंटिती बना रही हूं तो इसलिए मैं बना रही हूं लेकिन अगर आप ज्यादा कॉंटिती बना रहे हैं तो ब्रेट की दो या तीन लेयर साप लगा सकते हैं यान की एक लेयर लिए भी ने पनी वीन कि और फिर आप क्रीम की एक कोटिंग दिय सकते हैं उसके बाद आप final layer लगा सकते हैं इस तरह से आप जितनी लियर चाहें उतनी लगा सकते हैं मैंने यहां पर piping bag लिया है जिसमें नोसिल यूस किया है, स्टार नोसिल है और इस क्रीम को हम piping bag में फिल करेंगे इसके उपर हम क्रीम की एक लेयर लगा देते हैं यह इस तरह से हम क्रीम इसके उपर लगाएंगे और प्रॉपरली इसको कवर करेंगे इसी तरह से आप जितनी चाहें उतनी लेयर्स लगा सकते हैं, ब्रेट की और क्रीम की, तो ये क्रीम अच्छी तरह से स्प्रेड हो गई है, अब हम इसके उपर डिजाइनिंग देंगे, तो आइसिंग बैग यूज करेंगे, और इस तरह से हम डिजाइनिंग दे रहे हैं, तो इस तरह से भी सिंपल डिजाइनिंग बहुत अच्छी लगती है, और अगर आप कोई भी डिजाइनिंग नहीं देना चाहते हैं, यानि कि अगर आपके पास पाइपिंग बैग नहीं है, नोजिल्स नहीं है, तो आप क्रीम को एकदम स्मूध फैला लीजे इसके उपर और उसके उपर आप गार्निशिंग कर सकते हैं, इस तरह से डिजाइन बनाना भी जरूरी नहीं है, अब हम इसको फाइनली ड्याकुरेट करेंगे, जिसके लिए मैंने यहापे केसर सीरप लिया है, केसर को मैंने थोड़ी सी चीनी डाल के पानी में बहुत अच्छी तरह से पका लिया, उसके बाद इसको पूरी तरह से ठंडा कर लिया, उस केसर के फ्लेवर को हम इसके ऊपर डालेंगे, क्योंकि हम केसर पिस्ता पुडिंग बना रहे हैं, तो केसर का फ्लेवर हम थोड़ा स्ट्रॉंग रख रहे हैं, इसलिए पानी में इसे अलग से बिलकुल थो काजू या बदाम भी ले सकते हैं, मैं सिर्फ पिस्ता यूज कर रहे हूं, और फाइनल टच इसको हम देंगे, थोड़ी सी ड्राय रोस पेटल्स के साथ, इस सूखी हुई गुलाब की पंखडिया है, वह हम इसके ऊपर लगा रहे हैं, तो हमारी केसर पिस्ता पुडिंग के तैयार है, इसको फ्रिज में रखिए, ठंडा करिए, उसके बाद सर्फ करिए, बहुत अच्छी लगती है, थेंगे सो मच फॉर वाचिंग, सी यू इन मैं नेक्स्ट वीडियो, बाबाए